नमस्कार, मैं ऋतिक रोशन स्वागत करता हूं आप सबका अपने चैनल PRAGYATIMESNEWS में। और आज मैं शिक्षा जगत से जुड़ी एक बड़ी अपडेट लेकर के आया हूं। आप सबको बता दूं कि केंद्रीय shiksha vibhag ने कुछ ऐसे नियम, कुछ ऐसे अपडेट्स जारी किए हैं जिन्हें सुन करके आपके होश उड़ जाएंगे। कोचिंग संस्था चला, चलाने वाले जितने लोग हैं उनके तो बिल्कुल वाट लगने वाली है इन गाइडलाइंस को सुन करके। पहला नियम यह है कि 16 साल के कम उम्र के स्टूडेंट को कोचिंग पढ़ाना मना है। आपको बता दें कि यदि आपका कोई बच्चा है जिसे आप कोचिंग पढ़ाना चाहते हैं तो इस बात को आप भूल जाइए, अर्थात आप अपने बच्चे को कोचिंग नहीं पढ़ा सकते हैं। नई गाइडलाइन को लेकर के केंद्रीय सरकार आई है, उस गाइडलाइन के तहत यदि आपके 16 साल के बच्चे को कोई भी व्यक्ति कोचिंग कराना चाहेगा तो उसके ऊपर लाखों रुपए का जुर्माना लग सकता है। इस तरह की गाइडलाइन आई हुई है। आपको बता दें कि यदि कोई कोचिंग पढ़ाने वाला व्यक्ति आपके बच्चे को जिसका उम्र 16 साल से कम है अथवा वो मैट्रिक का एग्जाम पास नहीं किया है, अगर वैसे छात्र को कोई भी शिक्षक कोचिंग कराना चाहता है तो उस पे पहली गलती करने पर पच्चीस हजार का जुर्माना लगेगा और अगर दूसरी बार पुनः वो पढ़ाने की कोशिश करता है और पकड़ा जाता है तो उस पे एक लाख रुपए तक का जुर्माना लगाया जा सकता है। इस प्रकार का जो है कि गाइडलाइन अभी आया हुआ है केंद्रीय shiksha vibhag के तरफ से। आपको बता दें कि इस जानकारी को पूरी विस्तार तरीके से हम समझने का प्रयास करते हैं और तमाम नियमों को हम देखने का प्रयास करते हैं कि आखिर कौन-कौन सी गाइडलाइंस इसके साथ में आई हुई हैं। यह तो रही 16 साल तक के बच्चों की बातें, यानी कि अब 16 साल तक के बच्चों को कोचिंग पढ़ना मना है पूरी तरह से कहें तो। इसके बाद अब 16 वर्ष से ज़्यादा के जो बच्चे होते हैं, अर्थात जो बच्चे हाई स्कूल पास होते हैं, उनके लिए क्या नियम है, तो इन्हें हम थोड़ा सा समझने का प्रयास करते हैं। सबसे बड़ी चीज है कि कोचिंग पढ़ाने वाला जो शिक्षक, पहले आप शिक्षक के बारे में समझिए। कोचिंग पढ़ाने वाला जो शिक्षक होना चाहिए वो ग्रेजुएट होना चाहिए। पहला जो नियम है वो कह रहा है कि अगर कोई कोचिंग कराना चाहता है तो कोचिंग कराने के लिए उसे ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, अर्थात वो किसी भी साइड से या किसी भी विषय से ग्रेजुएट होना चाहिए। दूसरा, जो कोचिंग पढ़ाना चाहेगा उसके ऊपर किसी भी प्रकार का क्राइम का केस दर्ज नहीं होना चाहिए, अर्थात किसी भी क्राइम में वो दोषी नहीं होना चाहिए।
आपको तीसरा नियम मैं बताना चाहूँगा, अच्छे नंबर और अच्छे रैंक की गारंटी नहीं दे सकते हैं। कोई भी कोचिंग या संस्थान वाले लोग हैं वो ऐसा करते रहते हैं कि कहते हैं कि हम आपके बच्चों को फर्स्ट ला देंगे या अच्छे रैंक्स लाएंगे या अच्छे मार्क्स दिलवा देंगे, आप हमारे यहाँ कोचिंग करें। तो इस तरह की भ्रामक चीज़ें अब नहीं चलेंगी। यदि कोई इस प्रकार का दावा करता है तो समझ लीजिए कि वर्तमान शिक्षा नीति के गाइडलाइंस का उल्लंघन होगा और उसके ऊपर लाखों रुपए का जुर्माना लग सकता है। वहीं आपको बताते चले कि एक सरकार वेबसाइट जारी करेगी और उस वेबसाइट पर तमाम कोचिंग से जुड़ी जानकारियों को अपडेट करना होगा, वहां भरना होगा, तभी आपका जो है कि लाइसेंस पास किया जाएगा कोचिंग पढ़ाने के लिए। अब दूसरी चीज मैं आपको बता दूं कि वेबसाइट जो बनेगी उस पर फैकल्टी की योग्यता होगी, कोर्स पूरा होने की अवधि आपको बतानी होगी कि हम कितने अवधि तक, कितने समय तक किसी कोर्स को करा सकते हैं, यानी कि किसी एक कोर्स को पढ़ाने में हम कितना समय लेंगे, इसकी पूरी जानकारी आपको वेबसाइट पे देनी पड़ेगी। और मैं आपको अगला नियम बताना चाहूंगा, हर कोर्स की ट्यूशन की जो फी होगी वो फिक्स होनी करनी पड़ेगी आपको। अर्थात आप कोई भी कोर्स पढ़ाना चाहते हैं तो उस कोर्स का एक ठो फी जो उसका जो पे होगा, जो पैसा होगा, उसे आपको फिक्स करना पड़ेगा। मतलब एक फिक्स पैसे के अंतर्गत आप एक सब्जेक्ट का कोचिंग करा सकते हैं। और इसके साथ साथ और भी नियम जुड़ा हुआ है। नियम कह रहा है कि बीच में फीस नहीं बढ़ाई जानी चाहिए, यानी कि आप एक कोर्स का एक रेट तय कर दिए तो उस रेट में आप आगे बढ़ोतरी नहीं कर सकते हैं जब तक वह कोर्स पूरा नहीं होता है। तो आपको हम आगे बताते चलें कि बगैर काउंसलिंग का कोचिंग का रजिस्ट्रेशन नहीं हो सकता है। जी हाँ, नए गाइडलाइंस के अनुसार यदि आप अपने कोचिंग का रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं तो उस कोचिंग का रजिस्ट्रेशन कराने से पहले काउंसलिंग कराना होगा और बिना काउंसलिंग का आपका रजिस्ट्रेशन स्वीकार नहीं किया जाएगा। आपको आगे बताते चलें कि बच्चों के मेंटल स्ट्रेस पर ध्यान रखना होगा, अच्छा करने के लिए प्रेशर नहीं बनाया जाएगा। अर्थात कहने का मतलब है कि आपको जो कोचिंग पढ़ाएंगे उन शिक्षकों को मेंटल स्ट्रेस पर बच्चे का ध्यान रखना होगा और अच्छा करने के लिए बच्चे के मानसिक स्थिति पे दबाव नहीं बना सकते हैं। अर्थात आप बच्चे पे पूरी तरह से दबाव नहीं बना सकते हैं कि तुम अच्छा करो, इस एग्जाम में बेहतर करने का प्रयास करो, इस तरह का मानसिक दबाव नहीं बनाया जा सकता है नए गाइडलाइन के अनुसार। आपको आगे बताते चलें कि छात्र मुश्किल या तनाव में हो तो मदद के लिए सिस्टम बनाना होगा। नए गाइडलाइन यह कह रहा है कि यदि कोई भी आपके ट्यूशन का छात्र या आपके कोचिंग का छात्र अगर तनाव में है तो उसके तनाव को मुक्त करने के लिए, उसके स्ट्रेस को कम करने के लिए कोई बेहतर सिस्टम बनाना होगा जिसके वजह से उसका तनाव कम हो सके। इसके बाद अगला मैं आपको नियम बताना चाहूँगा, ज़्यादा फीस वसूलने पर कोचिंग संस्थान का रजिस्ट्रेशन रद्द कर दिया जाएगा। इस प्रकार का जो है कि गाइडलाइन इस बार लागू हुआ है। अगला मैं आपको बता दूँ कि नियम का पालन, और मैंने जितना नियम बताया इन नियमों में से किसी भी नियम का आप पालन नहीं करते हैं तो पहली बार आपके ऊपर पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना लगेगा और यदि आप दूसरी बार गलती करते हैं तो एक लाख का जुर्माना लगेगा। विवादित जो इसमें गाइडलाइन है वह यही है कि 16 वर्ष तक के बच्चों को शिक्षा नहीं प्राप्त करनी है कोचिंग संस्थान से। इस तरह की जो गाइडलाइंस है यह विवाद कहीं ना कहीं खड़ा कर रही है और तमाम ऐसे लोग सवाल खड़े कर रहे हैं कि आखिर 16 वर्ष तक के बच्चों को हम कोचिंग क्यों नहीं कराएंगे और जब 16 वर्ष तक बच्चा कोचिंग नहीं करेगा तो आगे वह कैसे बेहतर कर पाएगा। हो सकता है कि उसके स्कूल के जो है कि टीचर्स उसके लिए मददगार न साबित हों या फिर उस स्कूल वाले सक्सेस ना हो उसे पढ़ाने में, या फिर कोई ऐसे अभिभावक हैं जो अपने बच्चे को घर में टाइम नहीं दे पाते हैं तो एक्स्ट्रा मदद के लिए वो कोचिंग का सहारा लेते हैं। और अगर कोचिंग बच्चा नहीं करेगा तो फिर वो क्या करेगा, फालतू जो उसका एक्स्ट्रा टाइम होता है उस एक्स्ट्रा टाइम में वो कौन सी एक्टिविटी करेगा, इसके लिए गाइडलाइन कुछ नहीं कहता है। तो यह एक बड़ा जो है कि विवादित देखने को मिल रहा है गाइडलाइन। तो इस पे आप तमाम जनता का क्या राय है आप सब लिखें। अभी यह खबर दबा हुआ था, इस वजह से आप सबके बीच में लाना पड़ रहा है, क्योंकि अभी तमाम राम मंदिर का मुद्दा ट्रेंडिंग में पकड़ा हुआ है और सबका ध्यान राम मंदिर पे है और इधर आपके 16 वर्ष तक के बच्चे को कोचिंग से के पढ़ाई से दूर किया जा रहा है। तो यह एक बड़ी अपडेट है और इस अपडेट को आप डिस्कशन करें और यह तय करें कि क्या 16 वर्ष तक के बच्चे को कोचिंग पढ़ने का अधिकार होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। आपको बता दें कि ये सारे नियम इसलिए लागू किए गए हैं ताकि सबसे ज़्यादा बच्चे आत्महत्या कर रहे हैं कोटा में और तमाम ऐसे जगह, तो इसके बाद से इस तरह के नियम लागू किए जा रहे हैं। कहाँ तक ये नियम सही हैं? क्या 16 वर्ष तक के बच्चे भी आत्महत्या करते हैं? इस तरह की चीज़ों के करने से या 16 वर्ष तक अगर बच्चे को कोचिंग संस्थान से दूर रखा जाए तो क्या वह बच्चा आत्महत्या नहीं करेगा या मानसिक जैसी प्रताड़नाओं से नहीं जूझेगा, इसकी कौन सी गारंटी है? क्या इससे सुधार हो सकता है? इन तमाम चीज़ों पे आप सब कमेंट करें और बताएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि प्रत्येक इस देश का नागरिक यह जान सके कि उसके बच्चे को 16 वर्ष तक की आयु तक कोचिंग पढ़ना मना हो गया है और उसे कोचिंग पढ़ने का अब अधिकार नहीं है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।